हाय स्टूडेंट्स, मैं एम एस चौहान आपके सामने दूसरा वीडियो आज देने जा रहा हूँ। पहला वीडियो मैंने ABSOLUTE PRESSURE पे दिया था, जो फिजिक्स के न्यूमेरिकल में बेसिक चीज़ होती है, ABSOLUTE PRESSURE ही लिया जाता है कैलकुलेशन में। ऐसे ही जो इलेवन ट्वेल्थ के खास करके बच्चे हैं, उनके कॉन्सेप्ट क्लियर ना होने की वजह से आज का टॉपिक सेलेक्ट किया मैंने, वो है IDEAL GAS versus REAL GAS। मतलब IDEAL GAS क्या है और REAL GAS क्या है, ये मैं आज आपको बताना चाहूँगा। IDEAL GAS versus REAL GAS। Actually हमारे फिजिकल वर्ल्ड में हम बहुत सारी एक्टिविटी देखते हैं, कोई चीज़ ऊपर से गिरना, किसी PENDULUM का झूलना, इन सब में दो तरह की एनर्जी इन्वॉल्व होती है। एक तो POTENTIAL ENERGY, POTENTIAL ENERGY because of height, because of position, और दूसरी एनर्जी होती है KINETIC ENERGY जो because of motion होती है। तो दोनों एक्शन हमारे इन सब होते हैं। तो अपने इस टॉपिक के एक्सप्लेनेशन में मैं इनको एक्सटर्नल एनर्जी बोलूँगा। External means external POTENTIAL ENERGY और एक्सटर्नल INTERNAL ENERGY। मैं एक PENDULUM के एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ कैसे होता है। सपोज करो ये PENDULUM है और ये ऐसा मुंह होता है अपना PENDULUM, और इसकी पोजीशन ये आएगी। तो जब PENDULUM को अगर हम यहाँ से छोड़ते हैं, यहाँ क्या है, POTENTIAL ENERGY मैक्सिमम, यहाँ से हम उसको छोड़ेंगे तो ग्रेविटेशन के अकॉर्डिंग इसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, एक्सेलरेट होता जाएगा, और इस बॉटम पे इसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। That means यहाँ पोजीशन कुछ नहीं रही, पोजीशन REFERENCE POINT हमने यही लिया, तो पोजीशन कुछ नहीं हुई यहाँ, तो क्या होगी यहाँ KINETIC ENERGY मैक्सिमम। फिर उस वेलोसिटी एंड मोमेंट के हिसाब से वो इधर ही साइड तक जाएगा, या KINETIC ENERGY वेलोसिटी कम होती जाएगी और इस पोजीशन पर जाकर वो रुक जाएगा। तो यहाँ वो सब KINETIC ENERGY कन्वर्ट होगी इसके POTENTIAL ENERGY में। यहाँ भी POTENTIAL ENERGY मैक्सिमम, इस तरह से फिर वो बैक चलता है। तो हमारा जो इनमें बनता है देखने में, हमेशा एनर्जी एक दूसरे में इंटरचेंज होती है, POTENTIAL ENERGY काइनेटिक में और काइनेटिक पोटेंशियल में। यही हमारा सब फिजिक्स का बेसिक वो है फंडा। अभी मैं इसी चीज़ को आपको इंटर रिलेट करूँगा अपने गैस के बिहेव से। गैस के अंदर क्या होता है, बहुत सारे ये सपोज करो गैस है, इसके अंदर ये एटम है, तो इन ATOMS के बीच में जो एनर्जी छुपी हुई है मैं उनको बोलूँगा इंटरनल एनर्जी। जैसे बाहर के केस में मैंने एक्सटर्नल बोला जो दिखाई देता है, और गैस के अंदर अगर दो एटम लें, इनके बीच में अट्रैक्शन होगा या रिपल्सन होगा। उस अट्रैक्शन और रिपल्सन के कारण ही उसके अंदर POTENTIAL ENERGY होती है। अट्रैक्शन हो या रिपल्सन हो, वो POTENTIAL ENERGY है। और जो मॉलिक्यूल या जो ATOMS एक दूसरे में टकराते हैं, वो वेलोसिटी होती है उसमें जो, तो वो अपनी काइनेटिक एनर्जी होती है। तो REAL GAS में हमारी पोटेंशियल और काइनेटिक दोनों इंटरनल एनर्जी होती है। IDEAL GAS वाले केस में हमारी POTENTIAL ENERGY हम ख़त्म कर देते हैं। मैं एग्जांपल समझाता हूँ। एक एटम लूँगा मैं, कोई भी हीलियम एटम ले लो, पॉइंट चार्ज वाला। मैंने ये प्लस का न्यूक्लियाई ले लिया, इस पर बाहर इलेक्ट्रॉन ले लिया, और दूसरा ये ले लिया, प्लस का न्यूक्लियाई इलेक्ट्रॉन ले लिया। अब ये प्लस न्यूक्लियाई एक दूसरे को क्या करेंगे, एक लिमिट तक रिपल करेंगे, और ये माइनस इसको अट्रैक्ट करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, ऐसे ये इससे करेंगे। तो रिपल्सन और अट्रैक्शन ऑलवेज होता रहेगा। लेकिन हमें एक ऐसी कंडीशन अचीव करनी है जिस पे हमारी वह डिस्टेंस आ जाए जिस पे अट्रैक्शन ना हो और रिपल्सन भी ना हो। वह डिस्टेंस मैं एज्यूम अभी करता हूँ आर जीरो है वह डिस्टेंस। और कैसे किस पे आती है, तो फिजिकली जो है अपने पैरामीटर है two seventy three point one five, kelvin और, अ, अपना टेन की पावर थ्री पास्कल प्रेशर। इस प्रेशर पे अपनी वह पोजीशन आ जाती है। जब हम इसको ऐसी स्थिति पे ले आए ताकि उनके बीच की डिस्टेंस आर जीरो हो जाए, तो हमारा ना अट्रैक्शन होगा ना रिपल्सन होगा। तो that means पोटें-, POTENTIAL ENERGY ख़त्म, कोई मतलब नहीं उसका, जीरो रहेगी। तो ओनली काइनेटिक एनर्जी रहेगी because of इनके, अ, इधर उधर भागना कोलिजन करने से। तो IDEAL GAS का मेन हमारा यही है बेस समझने का। फंडे तो बहुत होते हैं क्लियर करने के, अलग-अलग डेफिनेशन होती हैं, अलग-अलग एंगल से होती हैं, लेकिन ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। एक IDEAL GAS के अंदर नो POTENTIAL ENERGY, Only kinetic energy is there. और kinetic energy depend on, kinetic energy depend on only, on only temperature. तो इसलिए हम जो उसके अंदर टोटल एनर्जी IDEAL GAS के अंदर होगी किस फॉर्म में रहेगी, वो इंटरनल एनर्जी ओनली काइनेटिक के फॉर्म में रहेगी, उसको हम IDEAL GAS बोलते हैं। अभी मैं आपको थोड़ा इंटर फोर्स उनके बीच का उसके बारे में आपको बताता हूँ। वो आर जीरो वाला जो एज्यूम की थी डिस्टेंस, वो डिस्टेंस अपनी कैसे आएगी, मैं एक, एक ग्राफ बनाता हूँ। ये बनाया मैंने और ये लिया, ये अपना POTENTIAL ENERGY का ग्राफ है, POTENTIAL ENERGY का ग्राफ है। ये जोन है अट्रैक्शन, ATTRACTION FORCE, और ये जोन है, ये हो गया फोर्स का ग्राफ। फोर्स मतलब दोनों एटम के बीच में फोर्स कैसे वेरी करेगा और डिस्टेंस को हम अगर लेकर चलेंगे आर जीरो के इधर, आर जीरो से ज़्यादा डिस्टेंस बढ़ाएँगे तो क्या होगा, कम करेंगे तो क्या होगा। और ये हो गया अपना रिपल, REPULSIVE FORCE, REPULSIVE FORCE। अब इस ग्राफ को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। <coughs> ये POTENTIAL ENERGY का ग्राफ है और ये अपना है फोर्स का। आप सपोज करो आर जीरो डिस्टेंस हमारी यहाँ है और मोशन हमारा ऐसे करते हैं हम बिटवीन ATOMS. जब आर जीरो पे होंगे हम तो फोर्स अपना जीरो हो जाएगा। अगर आर जीरो से कम डिस्टेंस पे आते हैं तो कैसा फोर्स, REPULSIVE FORCE इधर की तरफ आ रहा, आर जीरो से इधर की तरफ REPULSIVE FORCE बढ़ता जाएगा। That means उसके अंदर POTENTIAL ENERGY स्टोर हो रही है अगर हम REPULSIVE FORCE के अगेंस्ट उसको लेके आ रहे तो। अगर हम डिस्टेंस आर जीरो से ज़्यादा बढ़ाएँ तो उनमें ATTRACTION FORCE लगना शुरू हो जाएगा। तो POTENTIAL ENERGY को हमें ख़त्म करने के लिए उसको आर जीरो पर रखना मस्ट है, तभी वो IDEAL GAS कहलाएगी, अदरवाइज REAL GAS का बिहेवियर हो जाएगा। IDEAL GAS भी एक बिहेवियर ही है जिसको हम कंडीशंस में एज्यूम भी करते हैं और लाते हैं, जबकि परफेक्टली कोई गैस IDEAL GAS होती ही नहीं। अब इस केस में मैं आपको और बताना चाहता हूँ, ये जो पॉइंट है एनर्जी का, POTENTIAL ENERGY का, ये ई जीरो, ई जीरो का मतलब यही हमने REFERENCE POINT लिया, यहाँ पे हम ई जीरो मानेंगे। वैसे तो बहुत सारी एनर्जी होती है हर चीज़ों में, तो ई जीरो का मतलब no potential energy, potential is zero. अगर हम इसको थोड़ी एनर्जी देते हैं एज ए मतलब थर्मल एनर्जी, इसका टेम्परेचर बढ़ाते हैं हीट देकर, तो सपोज करो वह एनर्जी हमने उसको कितनी दे दी, यह दे दी हमने ई के बराबर, यह एनर्जी उसको दे दी, ये पॉइंट बन गया ए बी। यह एनर्जी देने से क्या होगा, POTENTIAL ENERGY जीरो थी, लेकिन जैसे हमने इसको एनर्जी दी तो इस पॉइंट पर पहुंचेगा तो काइनेटिक एनर्जी उसकी बढ़ेगी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से मतलब है जैसे उसको टेम्परेचर देंगे तो उसके एटम ज़्यादा इधर उधर मतलब भागने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा कोलिजन होगा। <clears throat> ये यहाँ गए, ये क्या है, यहाँ ATTRACTION FORCE है उनमें। ATTRACTION FORCE होने की वजह से फिर वो अप्रोच करेंगे ATTRACTION FORCE ख़त्म करने का, तो वो इधर आएंगे आर जीरो की तरफ, लेकिन कंटिन्यूटी में वो उधर भी पहुंच जाएंगे। तो यहाँ आते ही जब इस डिस्टेंस पे आए, क्योंकि उसके अंदर एनर्जी स्टोर थी वह कोलिजन एंड काइनेटिक एनर्जी, तो उस वेलोसिटी की वजह से वो इधर तक भी आएंगे। तो जैसे इस जोन में घुसेंगे तो क्या हो जाएगा अपना ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, ए, मतलब नेगेटिव पॉजिटिव वाली बात को ध्यान में रखते हुए इसमें POTENTIAL ENERGY है, तो फिर वो इधर की तरफ जाएगा। तो कहने का मतलब वो इस तरह से ही मोशन करता रहेगा, उतनी एनर्जी उसमें हमने स्टोर की। तो और ज़्यादा एनर्जी करेंगे तो और लेवल बढ़ जाएगा, इस तरह का होने लगेगा। लेकिन फाइनली देखते हैं हम कि एसिम्प्टोटिक कर्व बनने लगता है इधर की तरफ, that means ATTRACTION FORCE की तरफ ज़्यादा जाता है, हम्म, ये ऐसा होने से। तो मैं ये बताने से मेरा मतलब ये है कि हम किस तरह से आर जीरो अचीव करते हैं जिस पे POTENTIAL ENERGY ख़त्म होती है और IDEAL GAS बिहेवियर बन जाता है। उनके बीच में ATOMS के बीच में ना ATTRACTION FORCE होना चाहिए ना REPULSIVE FORCE होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, आपको कोई भी किसी तरह की कुछ पूछना या आपकी क्वेरी हो, आप मेरे कमेंट में दे सकते हैं। और IDEAL GAS के बारे में और जानना चाहते हैं तो मैं सब कमेंट में रिप्लाई दूंगा। और बाकी तो नेक्स्ट वीडियो में आठ दिन के लिए बोला था, लेकिन बाय the वे मुझे लगा ये देना ज़रूर है, कॉन्सेप्चुअल है सब कुछ। बस आज इतना ही, थैंक यू, ओके।